नमः संस्कृताय मित्रों, मैं Dr Tanvi singh अपने चैनल ETERNAL EDUSENSE CLASSES पर आप सभी संस्कृत मित्रों का स्वागत करती हूँ। तो आज की मैराथन प्रश्नोत्तरी में मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ संख्यावाचक शब्द की प्रश्नोत्तरी। तो आप मेरे चैनल में जाकर पिछली मैराथन प्रश्नोत्तरी को और संस्कृत से संबंधित वीडियोस को देख सकते हैं। तो मेरे चैनल का नाम है ETERNAL EDUSENSE CLASSES। इसको आप यूट्यूब पे सर्च करके मेरे चैनल पर जाके सारे वीडियोस देख सकते हैं। तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए मित्रों, आज ज़्यादा समय न नष्ट करते हुए हम सीधे आज की प्रश्नोत्तरी को आरंभ करते हैं। तो पहला प्रश्न है, अष्टाविंशति शब्द का अर्थ है। तो अष्टाविंशति शब्द का अर्थ है अट्ठाईस। अगला प्रश्न है, संख्या का वाचक पचपन संख्या का, अ, संख्या का वाचक संस्कृत शब्द कौन सा है? पचपन संख्या का होगा पंच पंचाशत। अगला प्रश्न है, संस्कृत शब्द चत्वारिंशत किस संख्या का वाचक है? तो इसका आंसर है चालीस। क्या है? चालीस। अगला प्रश्न है, संख्यावाची शब्द षण्णवति किस अंक का वाचक है? तो इसका उत्तर होगा नाइन्टी सिक्स। अगला है, उनचास का शब्दात्मक रूप होगा। तो उनचास का शब्दात्मक रूप होगा नवचत्वारिंशत। अगला प्रश्न है, निन्यानवे का संस्कृत शब्द होगा नवनवति ही। अगला प्रश्न है, तैंतीस को संस्कृत में कैसे लिखेंगे? त्रयस्त्रिंशत। त्रयस्त्रिंशत। अगला है, द्वि इस संख्यावाची शब्द का पुल्लिंग होगा द्यौ। अगला है, एकोनसप्तति कौन सी संख्या है? तो सिक्सटी नाइन को बोलते हैं एकोनसप्तति, यानी उनहत्तर को। फिर है नवासी, यानी एटी नाइन का संस्कृत रूप होगा एकोननवति। अगला है, बत्तीस का संस्कृत शब्दात्मक रूप होगा द्वात्रिंशत। क्या होगा? द्वात्रिंशत। अब अगला प्रश्न है, पच्चीस का संस्कृत शब्दात्मक रूप होगा पंचविंशति। अगला है, इक्यानवे का संस्कृत शब्दात्मक रूप होगा एक नवति ही। अगला प्रश्न है, तेरह के लिए संस्कृत में शब्द है त्रयोदश। अगला प्रश्न है, चतुरशीति किसे कहते हैं? चतुरशीति हो गया चौरासी को। अगला प्रश्न है, षट सप्तति का अर्थ है छिहत्तर। अगला प्रश्न है, पचास को संस्कृत में कहते हैं पंचाशत।
अगला प्रश्न है एकोनविंशति शब्द का अर्थ है उन्नीस। सप्तविंशति शब्द का अर्थ है सत्ताईस। अगला प्रश्न है संख्यावाचक इक्कीस अंकस्य कृते पदम लिख्यते, तो इसको पढ़ेंगे एक विंशति। अगला है उचितम संख्या पदम चित्वा वाक्यानि पूरयत, तो है बालिकयोः भ्रातरः कुत्र सन्ति, तो यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पे होगा द्वयोः बालिकयोः भ्रातरम भ्रातरः कुत्र सन्ति। फिर है गुरुकुले छात्रा वेदान पठन्ति, तो यहाँ पे क्या होगा? तो गुरुकुले छात्रा चतुरः वेदान पठन्ति। अगला प्रश्न है छात्रा पठन्ति मतलब 500 छात्रा पठन्ति, तो यहाँ पे 500 के लिए कौन सा शब्द यूज होगा? तो पंचशतम, ठीक है। फिर है वृक्षे पक्षिणः कूजति, तो यहाँ पे पांच के लिए पूछा है कि क्या होगा, तो यहाँ पे होगा पंच, तो इस पूरा हो जाएगा वृक्षे पंच पक्षिणः कूजन्ति। फिर है पुस्तकानि सन्ति 94 यानी चौरानवे पुस्तकानि सन्ति, तो चौरानवे का यहाँ पे आंसर होगा चतुर्नवति। अगला प्रश्न है वित्तस्य गतयः भवन्ति, तो तीन के लिए यहाँ पे क्या यूज होगा? त्रिस्त्रः, तिस्त्रः वित्तस्य तिस्त्रः गतयः भवन्ति। फिर है कः शब्दः उनतीस इति संख्यायाः वाचकः न, तो उनतीस के लिए कौन से नहीं है? तो देखिए उन्नत्रिंशी नहीं है, बाकी उन्नत्रिंशत भी है, एकोनत्रिंशत भी है और नवविंशति भी है। अयुतम का मतलब हो गया, अयुतम का मतलब होता है दस हजार, ठीक है, अयुतम का मतलब हो गया दस हजार। फिर है अष्टन शब्द का प्रथमा विभक्ति का क्या रूप होगा? तो अष्टौ होगा। अगला प्रश्न है किम चतुर्नवति, तो चतुर्नवति का मतलब हो गया चौरानवे। अगला है नियुतम भवति, तो नियुतम का मतलब हो गया दस लाख। अगला है संस्कृत भाषायाः अट्ठासी संख्या वर्तते, तो अट्ठासी का हो गया अष्टाशीति। अगला प्रश्न है सप्तत्रिंशद अधिक षट शताधिक नवसहस्राधिक न वायुतम भवति, तो इसका आंसर होगा निन्यानवे हजार छह सौ सैंतीस, ठीक है। अगला है नवतीतमः भवति, तो नवतीतमः का मतलब है नब्बे।
अगला है, द्वयधिक पंचशतम किंग्स किस संख्या का वाचक है? तो 502। द्वयधिक, दो अधिक कितने में? पांच, पंचाशत मतलब 500 में। फिर है सार्ध शतक चतुष्टयम, तो सार्ध शतक चतुष्टयम में होगा, तो देखिए चतुष्टयम, सार्ध शतक चतुष्टयम का मतलब हो गया 450, ठीक है। तो चतुष्टयम, सत चतुष्टयम हो गया 400 और सार्ध का मतलब हो गया 50। अगला है छाछठ भवती, तो इसका होगा षट षष्ठी। अगला है पंचदशोन द्विसहस्त्रतमे, तो इसका आंसर होगा एक हजार नौ सौ पचासी। पंचदशो पंचदशोन द्विसहस्त्रतमे। अगला है बासठ भवती, तो बासठ का होगा द्वाषष्ठी। अगला प्रश्न है प्रातः साढ़े पाँच का आंसर होगा सार्ध पंचवादने। अगला प्रश्न है रात्रौ नौ पंद्रह सपाद नववादने। अगला है रात्रौ सात पैंतालीस पादेन अष्टवादने। प्रातः आठ अष्टवादने। संस्कृत में दस हजार होगा, दस हजार का होगा अयुतम या दस सहस्त्रम। जिन शब्दों से वस्तुओं की संख्या का पता चलता है वे कहलाते हैं संख्यावाची शब्द। अगला प्रश्न है कौन से संख्या शब्द के तीनों लिंगों में एक समान रूप चलते हैं? सप्त के। चार संख्या का पुल्लिंग में क्या शब्द बनता है? चत्वारः। अगला है कौन सी संख्या सदा एक वचन में रहती है? तो इसका आंसर होगा एक। बीस का संस्कृत शब्दात्मक रूप होगा विंशति ही। सौ का संस्कृत भाषा में रूप होगा शतम। संस्कृत भाषा में अस्सी का वाचक शब्द है अशीति। संस्कृत में सत्तर का संख्यावाचक शब्द है सप्तति ही। एक का नपुंसक लिंग शब्द बनता है एकम।
तीन संख्या का स्त्रीलिंग शब्द है तिस्त्रः। तीन संख्या का पुल्लिंग शब्द है त्रयः। कौन सी संख्या सदा बहुवचन में होती है? चतुर। साठ का संस्कृत शब्द होगा षष्ठी। पंचानबे का संस्कृत शब्द क्या होगा? पंचनवति। चार संख्या का नपुंसक लिंग शब्द होगा चत्वारि। नब्बे का संस्कृत में शब्दात्मक रूप होगा नवति ही। संस्कृत भाषा में तीस का वाचक शब्द है त्रिंशत। चार का स्त्रीलिंग में क्या शब्द होगा? चतस्त्रः। तीन का नपुंसक लिंग में शब्द होगा त्रीणि। चालीस का संस्कृत भाषा में शब्द होगा चत्वारिंशत। पंचन से दसन शब्द तक सभी शब्द किस वचन में होते हैं? बहुवचन। कौन सी संख्या सदा द्विवचन में रहती है? तो इसका आंसर है द्वि। दो का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? द्वे। दस का संस्कृत में रूप होगा दश। छाछठ को संस्कृत में लिखते हैं षट षष्ठी। दो को पुल्लिंग में लिखते हैं द्यऊ। ठीक है? अगला प्रश्न है, एक लाख को संस्कृत में कहते हैं लक्षम। अगला प्रश्न है, एक हज़ार को संस्कृत में क्या कहेंगे? सहस्त्रम। अगला प्रश्न है, एक का स्त्रीलिंग में शब्द क्या होगा? तो एक का स्त्रीलिंग में शब्द होगा एका। अगला है एटी नाइन का संस्कृत में, संस्कृत संख्या में क्या कहेंगे? तो एटी नाइन को नवाशीति बोलेंगे, नवा अशीति तो ऐसे हो जाएगा नव अशीति हो गया। अगला है एक का पुल्लिंग शब्द क्या होगा? तो एक का पुल्लिंग शब्द एक होगा। अगला है दो को नपुंसक लिंग में कहते हैं, दो को नपुंसक लिंग में द्वे कहते हैं। अगला प्रश्न है एक करोड़ को संस्कृत भाषा में लिखते हैं तो एक करोड़ को संस्कृत भाषा में कोटि लिखते हैं। फिफ्टी थ्री का संस्कृत में रूप होगा त्रिपंचाशत। अगला है पहला शब्द का नपुंसक लिंग में क्रमवाची रूप क्या है? तो इसका होगा प्रथमम।
चौथा शब्द का स्त्रीलिंग में क्रमवाची रूप क्या है? चतुर्थी। नपुंसक लिंग में क्रमवाची शब्द बनाने में किस प्रत्यय का प्रयोग होता है? तो इसमें तमप प्रत्यय का प्रयोग होता है। अगला है तीसवें क्रम का पुल्लिंग में संस्कृत क्रमवाची रूप क्या होता है? तो इसका आंसर होगा त्रिंशतमः। अगला प्रश्न है, उन्नीसवां शब्द का पुल्लिंग में क्रमवाची रूप होगा नवदशः। अगला प्रश्न है, उनतीसवें क्रम का पुल्लिंग में संस्कृत क्रमवाची रूप होगा एकोनत्रिंशतमः। अगला है, क्रमवाचक शब्द बनाने के लिए पुल्लिंग में कौन सा पद प्रयुक्त होता है? तो पुल्लिंग में तमः प्रयोग होता है। इक्कीसवें क्रम का स्त्रीलिंग में संस्कृत क्रमवाची रूप क्या होगा? शो इक्कीसवें का होगा एक विंशति तमी। सोलहवें क्रम का नपुंसक लिंग में संस्कृत भाषा में क्रमवाची शब्द होगा षोडशम। क्रमवाचक शब्द बनाने के लिए स्त्रीलिंग में कौन सा प्रत्यय लगता है? तो स्त्रीलिंग में तमी प्रत्यय लगता है। अगला प्रश्न है, चौबीसवें क्रम का नपुंसक लिंग में संस्कृत क्रमवाची रूप क्या होगा? तो होगा चतुर्विंशति तमम। अगला है, क्रमवाची शब्द किन किन लिंगों में बनते हैं? तो क्रमवाची शब्द जो है पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग तीनों लिंगों में बनते हैं। उन्नीसवें क्रम का स्त्रीलिंग में संस्कृत में क्रमवाची रूप बनेगा एकोनविंशी। एकोनविंशी। अगला प्रश्न है, संस्कृत में चत्वारिंशत किस संख्या का वाचक वाचक है? तो ये जो है चालीस का वाचक है। अगला प्रश्न है, अष्टाविंशति शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है अट्ठाईस। उनचास का शब्दात्मक रूप होगा नवचत्वारिंशत। तेरह के लिए संस्कृत शब्द है त्रयोदश। अगला है, षट शब्द का षष्ठी बहुवचन रूप है, षट शब्द का है षण्णाम। ठीक है।
तीन शब्द का स्त्रीलिंग में षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है। तिस, तिस्त्रीणाम। अड़तीस को संस्कृत में शब्द रूप होता है अष्टात्रिंशत। तिरासी को संस्कृत में कहते हैं, तिरासी को त्रयशीति। त्रयशीति। त्रयोविंशति को अंक में लिखा जाएगा तेईस। एकोन पंचाशत को लिखा जाएगा उनचास। त्रिंशत को अंकों में लिखा जाता है तीस। सात का सप्तमी विभक्ति बहुवचन रूप होगा सप्तशु। तीन का स्त्रीलिंग में सप्तमी विभक्ति बहुवचन रूप में बनेगा त्रिश्रीषु। छह को संस्कृत में कहते हैं षट। त्रि शब्द किस वचन में प्रयोग किया जाता है? बहुवचन में। चार, चतुर शब्द का पुल्लिंग द्वितीय बहुवचन में रूप होगा चतुरः। क्रमवाची संख्या का शुद्धतम रूप है षष्ठः, एकादशः, द्वादशः, उपयुक्त सभी। आठ को संस्कृत में क्या कहेंगे? अष्ट भी कहेंगे और अष्टौ भी कहेंगे। पंच शब्द किस वचन में प्रयोग किया जाता है? बहुवचन में। अधोलिखित संख्यावाची का शुद्धतम रूप है। द्विचंता चत्वारिंशत भी है और द्वाचत्वारिंशत भी है, तो दोनों होगा इसका आंसर। बासठ को संस्कृत में क्या कहेंगे? बासठ को द्विषष्ठी भी कहेंगे और द्वाषष्ठी भी कहेंगे। अधोलिखित में अशुद्ध रूप है, अशुद्ध रूप है इसका चतः सप्तति चौहत्तर गलत है, अष्टषष्ठी अड़सठ, एकोन सप्तति उनहत्तर और षोडश सोलह, ये सब सही है लेकिन ये गलत है। सिक्सटी नाइन को संस्कृत में क्या कहा जाता है? तो सिक्सटी नाइन को संस्कृत में नव षष्ठी और एकोन सप्तति दोनों कहा जाता है। द्विपंचाशत को कहा जाता है, तो द्विपंचाशत हो गया बावन को। अधोलिखित संख्यावाची शब्द का शुद्धतम रूप है, ठीक है, तो द्विनवति और द्वानवति, द्विनवति और द्वानवति ये दोनों जो है ये शुद्ध है, ठीक है, तो इसका आंसर होगा ये ए और बी दोनों। अगला है अधोलिखित में शुद्धतम रूप है, तो शुद्धतम रूप है तिस्त्रीणाम, ठीक है, ये वाला सही है।
त्रि से अष्टादशन तक के संख्या शब्दों का किस वचन में प्रयोग किया जाता है? तो ये बहुवचन में प्रयोग होता है। एकोनविंशति से नवविंशति तक की संख्या का किस लिंग में प्रयोग किया जाता है? तो इसका स्त्रीलिंग में प्रयोग किया जाता है। अधोलिखित संख्यावाची शब्द का अशुद्ध रूप है। तो सप्तानाम, पंचशु और षडराम ये सब शुद्ध है, लेकिन ये वाला जो है चतश्रीषु ये अशुद्ध है। अगला है नव शब्द का षष्ठी बहुवचन में रूप बनता है नवा नाम। ठीक है, क्या बनता है? नवा नाम। अगला प्रश्न है, दस लाख को संस्कृत में कहा जाता है। इसका आंसर है प्रयुतम। अगला है फिफ्टी थ्री को संस्कृत में क्या कहेंगे? एक मिनट एक मिनट, ये गलत हो गया थोड़ा। दस लाख को, दस लाख को हम लोग बोलेंगे प्रयुतम और नियुतम दोनों होगा, बी और सी दोनों, ठीक है। तो इसका आंसर होगा दस लाख को प्रयुतम और नियुतम दोनों बोलते हैं। फिफ्टी थ्री को संस्कृत में क्या कहते हैं? तो तिरपन को संस्कृत में कहेंगे त्रिपंचाशत और त्रय पंचाशत, यानी ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, अधोलिखित संख्यावाची का शुद्ध रूप है। तो इसमें शुद्ध रूप देखेंगे नव नवति ही, एकोनशतम, दोनों, इनमें से कोई नहीं, कोई शुद्ध नहीं है। अगला है, कौन से संख्या शब्द सदा एक वचनांत नपुंसक लिंग में रूप बनाते हैं? तो इसका आंसर होगा सतम सहस्त्रम, अयुतम लक्षम, नियुतम प्रयुतम, उपयुक्त सभी इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न है 102 को संस्कृत में क्या कहेंगे? तो 102 को संस्कृत में द्वयधिक शतम कहेंगे, ठीक है। तो मित्रों, इस प्रकार आज की हमारी मैराथन प्रश्नोत्तरी में हमने जो है संख्यावाचक शब्दों को देखा है। तो इसको सबसे पहले आपको याद करना बहुत ज़रूरी है, तो इसको याद करके फिर इस मैराथन प्रश्नोत्तरी को देखिए तो आपका जो कॉन्सेप्ट होगा वो एकदम क्लियर हो जाएगा। तो आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः संस्कृताय।